एक ओमलेट हम अकसर बनाया करते हैं लेकिन थोरे से चेंजर के साथ आप उसे और भी ज्यादा टेम्टिंग और हेल्दी बना सकते हैं अज हम बनायेंगे एक चीज ओमलेट जिसमें काफी सारी सबजों का इस्तमाल करेंगे इसमें चीज होने के कारण बच्चे भी बड़ी आसानी से सिखा लेते हैं तो बहुत ही हेल्दी और अच्छा उप्चन है ब्रेकफास्ट के लिए आप इसे स्लैक्स में भी सर्व कर सकते हैं तो रेसिपी को पूरा जरूर देखिए का और पसंद आए तो प्लीस लाइक करना बिल्कुल न भूले इसके लिए मैंने चार अंडे लिये हैं दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ तो उसी के कॉटिंग बागी सारे इंगिडेंस मैजर की हैं अंडो को तोर के हमें एक मिक्सिंग बॉल में एट कर देंगे और उसे अच्छी तरह से हमें विस्क कर लेना है आप चाहें तो फोक से भी ये काम कर सकते हैं, इसे तब तक मिलाएं जब तक की एक यॉक पूरी तरह से मिल न जाए तो हाडली आपको आधे मिनट का समय लगेगा इसे मिलाने में तो यहाँ पे देखे जी तरह से मिक्स कर लिया है मैंने तो जैसे ये मिल जाए उसके बाद हम इसमें बागी की चीज़े आट करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर हम डालेंगे इसमें 2 टेबल स्पून के लगबग दूद दूद डालें से ओमलेट काफी फलब भी बनते हैं और सॉप्ट बनते हैं तो ज़रूर एट कीजेगा अब डालेंगे ब्लैक पेपर पॉडर एक चोटाई चोटी चममच की लगबग इसके साथ यहाँ पर नमक एट कर देंगे नमक थुरा ध्यान से डालिएगा क्योंकि चीज में भी नमक होता है और हम इसे बटर में बना रहे हैं जो की सॉल्टेड है तो उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे नमक एट कीजेए मिला लेंगे सबको अब बारियात यह सबजीओं को एट करने की तो यहाँ पे मैंने बारियक कट हुए घाजर्र शिमला मिर्च और प्याज लिया है आप चाहें तो इसमें बारियक कट हाँवा टमाटर और मश्रूम भी अड़्कर सकतेएं सबको हम एक के मिक्षर में अड़्कर देंगी और इस स्टेज पे आप चाहें तो इसमें बारी कटिवी धन्या की पत्ती हरी मिर्च भी आट कर सकते हैं तो काफी सारे वेरियेशन्स आप इसमें ट्राइ कर सकते हैं सबको मिला लेंगे अची तरह से और यहाँ पे आपको मैं इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ दूर डालने के कारण यह थोरी सी पतली होती है यह देखे तो यहाँ पे हमारा एक मिक्षर बिल्कुल तयार है ओमलेट बनाने के लिए तो अब हम बनाना शुरू करेंगे तो इसके लिए एक पैन गरम किया मैंने गैस का फिल्म लो कर दीजिए एट करेंगे इसमें दू चमच के लगपक बटर आप इसे देल में भी बना सकते हैं तब भी यह बहुत टेस्टी बनेंगे बटर को हलका सा मेल्ड कर लीजिए पूरी तरह से नहीं नहीं तो वो जलने लगता है और मिक्चर पोर करने से पहले उसे एक वार इस तरह से जरूर मिला लीजिए नहीं तो ब्लैक पेपर पॉर्डर नीचे में बैठ जाता है तो यहां पे इसे हम ढाल देंगे पैन में और इसे लगपक 10 सकेंड तक पकने दीजिए अब यहां पे हम स्पेचुला से इसे थोड़ा थोड़ा आगे की तरह बढ़ाएंगे तो पीछे जो स्पेच बनेगा उसमें फिर से एक मिस जड़ा जाता है तो इस प्रोसेस को करने से आप देखेंगे कि इसमें लेयर्स बनती है और इस तरह ओमलेट बनाने से वो काफी थिक बनती है तो यह बहुत अच्छा टिप है आप इसे फॉलो कर सकते हैं कुछ दिर के बाद फिर से वही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे यह देखें और आप बीच में देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स बन रही है यह देखें और जहाँ जहाँ स्पेस से वहाँ पर एग मिक्स्चर इस तरह से आ जाती है तो लगभग आदी मिनट के बाद आप देखेंगे कि यह नीचे से सेट हो जाएगा तब आप इस प्रॉसेस को करना बन कर दीजे और जो लेयर्स बनती है उसे इवनली स्प्रेट कर दीजे तो लगभग एक मिनट के बाद यहाँ पर देखेंगे अब जो हम स्पेस बना रहे हैं उसमें एग मिक्स्चर नहीं आ रहा है यानि कि वो नीचे से सेट हो जुगा है तो अब इस प्रॉसेस को हम नहीं करेंगे अब इसे पकने देते हैं तो लगभग आदे मिनट के बाद यहाँ पर नीचे समेने चेक कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आया है और यह पक चुका है अब हम इसे फ्लिप करेंगे तो यहाँ साइट्स को थोड़ा सा लग कर लेते हैं और यह देखें अब फ्लिप करने के लिए आप स्पून से भी इसे फ्लिप कर सकते हैं लेकिन यह प्रॉसेस मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है तो एक प्लेट रखने के बाद मैंने उसे फ्लिप किया अब वापस से पैन में अट कर दूँगी तो थोड़ा सा यह हेवी हो जाता है तो इसके लिए स्पैचुला से तूटने का ड़रत है तो इसके लिए मैंने इस तरह का प्रॉसेस इस्तमाल किया है अगर आप स्पैचुला से फिलिप करना चाहें तो बिल्कुल कीजिए अब वापस चीज से पैन में रख देते हैं इस तरह से यहां पर हम इसमें चीज स्प्रेट करेंगे तो इसके लिए यहां पर मैंने मौजरेला चीज लिए आप कोई भी प्रॉसेस चीज इसमें इसमे फिलिप करना है तो यहां पर देखिए लगबग एक चौधाई कप चीज लिए मैंने और अब हम इसे फोल्ड कर देंगे इस तरह से हैं और आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कितनी अच्छी है अब लगबग आदे बनिट के लिए हम इसे लो फ्लेम पे एक साइट पकने देंगे और फिर से फिल्प करेंगे तो यहाँ पे देखेए आदवनेट हो चुका है तो अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं और यहाँ पे देखे कितना च्छक ड़र आया है तो लगभग आदवनेट के लिए दूसरी साइड भी पका लेंगे तो यहाँ पे आदवनेट हो चुका है कितनी अची तरह से चीज मेल्ट हो चुका है कितना कलर्फटुल लगड़ा है और मैं आपको नस्दीक से का टेक्षय दिखाती हूँ तो यह देखे चीज कितनी अची तरह से मेल्ट हुआ है इसमें तो यहां पर आप ओमलेट की थिकनेस देख सकते हैं, अंदर में इसकी लेर्स आप नोटिस कर सकते हैं, तो वो जो टिप हमने फॉलो की थी उसे जरूर फॉलो कीजेगा, इस तरह से आप ओमलेट बनाईए, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी, इसे करमागरम सर् तब तक के लिए, stay healthy, stay blessed and thank you for watching.